आज मैं आपको पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है मैं आज देश वासियों से एक शमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाएगे आज गुरु नानक देव जी का पवित्र प्रकाश परव है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूं कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्णे लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है संसत सत्रह में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानुनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्या को पूरा कर देंगे साथियों मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूं आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरूवात करते हैं नए सिरे से आगे बढ़ते हैं साथियों आज ही सरकार ने किसी क्षेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला दिया है जीरो बजट खेती यानि प्राकृतिक खेतु को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्यक्ताओं को ध्यान में रखकर क्रॉप पैटरन को वैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बनाने के लिए ऐसे सभी विश्यों पर भविश्य को ध्यान में रखते हुए निरने लेने के लिए एक कमीटी का गठन किया जाएगा इस कमीटी में केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे किसान होंगे, कृष्य वैज्यानिक होंगे, कृष्य अर्थसास्री होंगे साथियों हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी मैं गुरु गोविन सिंजी की भावना में अपनी बात समात्त करूँगा देही शिवावर मोहे इहे सुब कर्मन ते कभून न टरो हे देवी मुझे ये वर दिजिए कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे ना हटू जो किया किसानों के लिए किया जो कर रहा हूँ देश के लिए कर रहा हूँ आप सभी के आशिर्वात से मैंने मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं कि अब और ज्यादा मेहनत करूंगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद